एवरीबॉडी, ये है class 8 science chapter number 2 का पार्ट नंबर 6 और इस पार्ट में हम पढ़ने वाले हैं Nitrogen Fixation. इस पार्ट से पहले हमने MICROORGANISMS के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा है। हार्मफुल MICROORGANISMS कौन कौन से होते हैं और कौन सी बीमारियां उनसे होती हैं, इसके बारे में भी हमने पढ़ा है। प्लांट्स में, एनिमल्स में कौन कौन सी डिजीजेज होती हैं। वहीं कुछ MICROORGANISMS हमें बेनिफिशियल भी होते हैं, लाभदायक भी होते हैं, तो वह किस तरह से हमारी हेल्प करते हैं उनके बारे में हमने थोड़ा बहुत जाना है। और उसी क्रम में यहाँ पर एक और हमारे लिए बहुत अधिक बेनिफिशियल बैक्टीरिया होता है जो कि Nitrogen Fixation में हेल्प करता है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो let's start. You have learned about the bacterium rhizobium in class 6 and 7. तो RHIZOBIUM के बारे में हम क्लास 6 से ही पढ़ते आ रहे हैं। RHIZOBIUM कहाँ रहता है? यह कहाँ रहता है? It is involved in the fixation of nitrogen in leguminous plants. ये बैक्टीरिया leguminous plants यानी दालों के जो पौधे होते हैं, दलहन वाले, उन पौधों की जड़ों में कुछ नोड्यूल्स होती हैं, गांठें पाई जाती हैं, उन गांठों में यह पाया जाता है। Recall that rhizobium lives in the root nodules of leguminous plants. यह leguminous plants के root nodules में पाया जाता है, जो कि diagram 2.9 में दिखाया गया है। ये देख सकते हैं आप, ये root nodules बनी हुई हैं जड़ों में। इन जड़ों में कौन रहता है? हमारा बैक्टीरिया RHIZOBIUM रहता है, है ना। इनके अलावा कुछ फ्री लिविंग भी होते हैं, है ना। ये तो एसोसिएटेड है, जड़ के अंदर पौधे के साथ ही रहता है, लेकिन कुछ फ्री लिविंग MICROORGANISMS भी होते हैं जिनको हमने ऊपर पढ़ा था, नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोबैक्टर। वो क्या करते हैं, जो Nitrogen होती है, एटमॉस्फेरिक Nitrogen, उसको फिक्स करते हैं। Such as beans and peas which it has a symbiotic relationship. तो हमारे जो दलहन वाले पौधे होते हैं जैसे बीन्स है, पीस है, मटर है, है ना, और भी बहुत सारे चना होता है और दालें होती हैं मसूर की और अरहर की, तो उनमें जड़ों में ये root nodules में बैक्टीरिया रहता है। और काम क्या होता है इनका? Nitrogen Fixation. एटमॉस्फेरिक Nitrogen को कुछ यूजेबल Nitrogen के कंपाउंड्स में बदलना, जैसे कि NO2 जिसे हम नाइट्राइट कहते हैं और NO3- जिसे हम नाइट्रेट कहते हैं, है ना। क्योंकि जो हमारी एटमॉस्फेयर में Nitrogen होती है, है ना, वो N2 के फॉर्म में होती है और उसको पौधे डायरेक्ट एक्सेप्ट नहीं कर पाते, यूज में नहीं ले पाते, तो इसको किस में कन्वर्ट करना पड़ता है? नाइट्रेट और नाइट्राइट में। तो ये कौन कन्वर्ट करता है? ये MICROORGANISMS इसको कन्वर्ट करते हैं। और जब ऐसे बैक्टीरिया किसी पौधे की जड़ों में रहते हैं तो इस तरह के रिलेशनशिप को क्या कहते हैं? सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, सहजीविता। Sometimes nitrogen gets fixed through the action of lightning. कभी कभी लाइटनिंग होती है, बिजली कड़कती है, तो बिजली कड़कने के दौरान भी नाइट्रोजन मिट्टी में फिक्स होती है, या यूँ कह सकते हैं कि वह नाइट्रेट और नाइट्राइट में बदलती है। But you know that the amount of nitrogen in the atmosphere remains constant. लेकिन एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन की जो मात्रा है वह कांस्टेंट बनी रहती है ना, लगभग 78% जो हम पढ़ते हैं वह बनी रहती है। तो ये नाइट्रोजन क्या वापस एटमॉस्फेयर में जाती है, और जाती है तो कैसे जाती है, उसको हमें पढ़ना है। You may wonder how, है ना, तो आपको आश्चर्य होगा कैसे। Let us understand this in text section. तो हम इसको आगे पढ़ने वाले हैं और हम इसको पढ़ेंगे नाइट्रोजन साइकिल में ना। नाइट्रोजन साइकिल होता है नाइट्रोजन चक्र, इसमें कैसे नाइट्रोजन पूरे वायुमंडल में और हमारी जो अर्थ है, अर्थ क्रस्ट में घूमती है, उसके बारे में दिखाया गया है, है ना। देखिए यहाँ पर एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है ना, फिर ये, अ, फिक्स होती है नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के द्वारा, लाइटनिंग के द्वारा, है ना, और ये बदल जाती है नाइट्रोजन के कंपाउंड्स में और कहाँ जाती है, मिट्टी में आ जाती है। मिट्टी में आने के बाद इसको प्लांट्स अपटेक कर लेते हैं और प्लांट्स अपटेक करने के बाद एनिमल्स उनको खा लेते हैं। एनिमल्स में जब ये नाइट्रोजन के कंपाउंड चले जाते हैं, उनमें भी प्रोटीन वगैरह बनाते हैं, तो वह एक्सक्रीशन करते हैं, एनिमल्स एक्सक्रीशन करते हैं, यूरिन का एक्सक्रीशन करते हैं, और यूरिन में हमारे नाइट्रोजन की मात्रा या नाइट्रोजन के जो कंपाउंड्स होते हैं उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। और यदि वे एनिमल्स मर जाते हैं, प्लांट्स मर जाते हैं, तो वे जो कंपाउंड्स होते हैं नाइट्रोजन के, वे सब कहाँ चले जाते हैं, वापस मिट्टी में चले जाते हैं। ठीक है, तो मिट्टी से वापस कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो नाइट्रोजन के कंपाउंड को गैसियस फॉर्म में बदल देते हैं और ये वापस कहाँ चली जाती है, एटमॉस्फेयर में चली जाती है। तो इस तरह से नाइट्रोजन का साइकिल चलता रहता है। Our atmosphere has 78% nitrogen gas. तो हमारे एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। Nitrogen is one of the essential constituents of all living organisms as part of protein, chlorophyll, nucleic acid and vitamin. तो नाइट्रोजन की हम इतनी बात कर रहे हैं तो ये इतनी आवश्यक क्यों है, है ना? तो आवश्यक इसलिए है क्योंकि यह जो हमारे प्रोटीन्स होते हैं बॉडी के अंदर, पूरी बॉडी प्रोटीन्स की बनी होती है, हमें पता है। इसके अलावा प्लांट्स में क्लोरोफिल जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, पिगमेंट है, जिसके द्वारा सनलाइट को एब्जॉर्ब किया जाता है और फोटोसिंथेसिस होता है प्लांट्स में। तो protein, chlorophyll, nucleic acid, nucleic acid हमारा डीएनए से रिलेटेड होता है, एक जेनेटिक मटेरियल होता है। ये नहीं होगा तो फिर कुछ भी नहीं होगा ना। तो ये तो बहुत ज़रूरी चीज़ है न्यूक्लिक एसिड, जिसको आप हायर क्लासेज में और स्टडी करने वाले हैं डीएनए वगैरह के बारे में, तो उनमें भी नाइट्रोजन पाया जाता है। उसके अलावा विटामिन्स में भी नाइट्रोजन पाया जाता है। तो हर ज़रूरी कंपाउंड में जो कि किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए आवश्यक होता है उसमें नाइट्रोजन पाया जाता है। इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि नाइट्रोजन को हम किसी न किसी रूप में ग्रहण करें। The atmospheric Nitrogen can not be taken directly by plants and animals. तो जैसा मैंने ऊपर बताया, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो कि नाइट्रोजन एन टू के रूप में प्रेजेंट होती है हमारे वायुमंडल में, इसको प्लांट्स और एनिमल्स डायरेक्टली टेक नहीं कर सकते अपने बॉडी के अंदर। जैसे हम ऑक्सीजन को ले सकते हैं बॉडी के अंदर, वैसे एन टू को नहीं ले सकते। Certain bacteria and blue green algae present in the soil fix nitrogen from the atmosphere and convert it into compounds of nitrogen. तो कुछ बैक्टीरिया और ब्लू ग्रीन एल्गी होती है जो कि सॉइल में होती है और यह नाइट्रोजन को फिक्स करती है, मतलब उसको कुछ यूजेबल कंपाउंड्स में बदलती है, जैसे N O two minus and N O three minus, है ना। इसको बोलते हैं नाइट्राइट और इसको बोलते हैं नाइट्रेट, है ना। तो ये इनमें बदल जाती है, तो ये यूजेबल फॉर्म्स होती है, हमारी बॉडी इनको इस रूप में ग्रहण कर सकती है, प्लांट्स या एनिमल्स की बॉडी इनको इस रूप में ग्रहण कर सकती है। Once nitrogen is converted into these usable compounds, it can be utilized by plants from the soil through their root system. जब इस रूप में एक बार हमारे ये कंपाउंड्स आ जाते हैं या नाइट्रोजन आ जाती है इस रूप में, तो पौधे उनको आसानी से क्या कर पाते हैं, एब्जॉर्ब कर पाते हैं उनके रूट सिस्टम के द्वारा। Nitrogen is then used for the synthesis of plant proteins and other compounds. इसके बाद प्लांट उन नाइट्रोजन के यौगिकों को, कंपाउंड्स को यूज करते हैं प्रोटीन और दूसरे कंपाउंड बनाने में। Animals feeding on plants get these protein and other nitrogen compounds. और पौधे और दूसरे जीव एनिमल्स जो इन पौधों को खाते हैं उनमें यह प्रोटीन और दूसरे नाइट्रोजन के कंपाउंड एज इट इज़ चले जाते हैं। हम कहते हैं ना कि आ, कुछ फल फ्रूट खाने चाहिए जिनसे हमें विटामिन मिलता है, दालें खानी चाहिए जिनसे प्रोटीन मिलता है, तो हम वह प्रोटीन और दालों के रूप में वास्तव में नाइट्रोजन भी अपनी बॉडी के अंदर लेते हैं। ठीक, then when plants and animals die, bacteria and fungi present in the soil convert the nitrogenous waste into nitrogenous compounds to be used by plants again. तो जब प्लांट्स और एनिमल्स मर जाते हैं, डाई हो जाते हैं, तो बैक्टीरिया और फंगस जो प्रेजेंट होते हैं सॉइल में, वे उन नाइट्रोजनस वेस्टेज को नाइट्रोजनस कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, तो कि जो कि वापस प्लांट्स के द्वारा यूज कर लिए जाते हैं या एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। Certain other bacteria convert some part of them to nitrogen gas. और कुछ पार्ट, कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं जो नाइट्रोजन के कंपाउंड्स होते हैं उनको तोड़कर उनसे वापस क्या बना लेते हैं, क्या बना लेते हैं, जैसे ये हमारा नाइट्राइट है तो इसको वापस वो किस में कन्वर्ट कर देते हैं, नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देते हैं। कुछ ऐसे बैक्टीरिया भी सॉइल में होते हैं। तो इस तरह से हमारी जो नाइट्रोजन गैस है वापस एटमॉस्फेयर में चली जाती है और उसका बैलेंस बना रहता है।
Which goes back into the atmosphere, जो कि एटमॉस्फेयर में वापस चली जाती है। As a result the percentage of nitrogen in the atmosphere remains more or less constant. तो इस तरह से जो परसेंटेज है नाइट्रोजन का वह वायुमंडल में कांस्टेंट बना रहता है। तो आप इस फ्लो चार्ट को नोट कर लें अच्छे से और इसको समझ लें, क्योंकि, अ, as a point view of exam यह बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आपको ये diagrams जो नाइट्रोजन साइकिल का है इसको भी याद करना होगा और जो इसमें मेन मेन पॉइंट्स हैं उनको भी लिखना होगा। तो आप इसको फिर दोबारा समझ सकते हैं कि एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होती है, है ना, वो लाइटनिंग के द्वारा या कुछ नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं उसको वह उसके द्वारा फिक्स की जाती है, है ना, और कहाँ जाती है हमारी नाइट्रोजन कंपाउंड्स के रूप में सॉइल में आ जाती है, compounds of nitrogen in the soil. फिर इन कंपाउंड्स को प्लांट्स के द्वारा अपटेक किया जाता है, फिर उन प्लांट्स को एनिमल्स खाते हैं और एनिमल्स या तो मर जाते हैं या फिर उनके जो एक्सक्रीटरी मटेरियल होते हैं, है ना, वह नाइट्रोजन प्रोडक्ट्स को वापस सॉइल में मिला देते हैं। सॉइल में ही कुछ नाइट्रोजन रिलीविंग या नाइट्रोजन को वापस कन्वर्ट करने वाले बैक्टीरिया होते हैं जो इन कंपाउंड से वापस नाइट्रोजन को एटमॉस्फेयर में भेज देते हैं। Bacteria turns compound nitrogen into gaseous nitrogen, है ना, ये जो नाइट्रोजन के कंपाउंड होते हैं N O two N O three minus, उनको वापस किस में बदल देते हैं, एन टू में बदल देते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमारा एक सिंपल सा नाइट्रोजन साइकिल है जो कि कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पार्ट में हम, अ, इसके जो सॉल्यूशन है, एक्सरसाइज है, उसको देखने वाले हैं, कंप्लीट करने सॉल्यूशन इसका मैं देने वाला हूँ आपको, तो आप बने रहिए और साथ में <clears throat> इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। Okay, thank you for watching.